आप सभी को exam nano में फिर से हार्दिक स्वागत है। आज की सेशन में हम लोग बात करेंगे 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस जो पी पीवाईक्यू क्वेश्चंस है। और ये सारे क्वेश्चन आपका कौन सा टॉपिक से होगा? ज्योग्राफी ऑफ झारखंड, यानी कि झारखंड के भूगोल नामक टॉपिक से ये 20 क्वेश्चन जो है आपका डाला गया। काफी इंपॉर्टेंट सेशन होने जा रहा है आज का, क्योंकि ज्योग्राफी ऑफ झारखंड से संबंधित जो भी डाउट है आपका, वो सारा डाउट इस सेशन के माध्यम से आपका हम क्लियर कर देंगे। और उसके साथ ही अगर आप exam nano एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो वहां पर आप बैचेस को एक्सेस कर सकते हैं, नोट्स एंड पीडीएफ्स को। तो चलिए हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आज के सेशन का आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है। अगर हम लोग बात करें झारखंड की लोकेशन पोजीशन को इंडिया के रेफरेंस में और साथ ही साथ वर्ल्ड के रेफरेंस में, तो अगर आप इंडिया के रेफरेंस में अगर पोजीशन देखेंगे झारखंड का, तो इंडिया के रेफरेंस में झारखंड जो है भारत के पूर्वी भाग में स्थित है। भारत के किस भाग में झारखंड स्थित है आप देखेंगे यहाँ पर इस मैप में, तो भारत के जो पूर्वी भाग है, भारत के पूर्वी भाग ईस्टर्न पार्ट में झारखंड का लोकेशन है। यह हो गया आपका देश के हिसाब से, इंडिया के हिसाब से। अगर हम लोग बात करें कि पूरा का पूरा ग्लोब यानी कि वर्ल्ड मैप में अगर हम लोग झारखंड के लोकेशन को देखेंगे तो झारखंड किस गोलार्ध में है आपका उत्तरी गोलार्ध में सिचुएटेड है। तो अगर वर्ल्ड मैप के हिसाब से देखें तो झारखंड का जो लोकेशन है वो हो जाएगा आपका उत्तरी गोलार्ध। और अगर हम लोग इंडिया के मैप के हिसाब से देखें तो वो भारत के पूर्वी भाग में जो है आपका झारखंड सिचुएटेड है। क्वेश्चन क्या पूछा गया था आपसे कि झारखंड किस गोलार्ध में स्थित है, तो यहाँ पर आंसर आपका उत्तरी गोलार्ध हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका? उत्तरी गोलार्ध में जो है झारखंड सिचुएटेड है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। Let's move to the next question. Next question आपसे पूछा जा रहा कि झारखंड के सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है। तो अगर हम लोग झारखंड की मैप को देखेंगे, यहाँ पर आपका मैप को सामने रखा गया है, तो आपका जो पूर्वी भाग है, झारखंड का पूर्वी भाग में आप इधर आपका ईस्टर्न साइड है, यह हो गया आपका ईस्टर्न साइड, इधर हो गया आपका वेस्टर्न साइड, ये बिहार वाला पार्ट हो जाएगा आपका नॉर्थ साइड, क्या हो जाएगा आपका नॉर्थ साइड हो जाएगा, और नीचे आपका साउथ पार्ट। क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा था झारखंड का सबसे पश्चिमी जिला, जिले के नाम दिया हुआ है यहाँ पर गढ़वा, लातेहार, गुमला और सिमडेगा। तो पश्चिमी पार्ट को हम लोग ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जो गढ़वा जिला है वो आपका किसमें है, पश्चिमी भाग में है। यहाँ पर लातेहार भी आपका पश्चिम में है, गुमला भी पश्चिम में है और सिमडेगा भी जो है झारखंड के पश्चिमी भाग में सिचुएटेड है। बट पूछा जा रहा था आपसे कि सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है, एकदम पश्चिम में, तो एकदम पश्चिम में जो लोकेटेड है वो है आपका गढ़वा। तो गढ़वा जिला एक ऐसा जिला है तो झारखंड के एकदम पश्चिम पार्ट में लोकेटेड है। और गढ़वा जिला जो है दो राज्यों के साथ अपना सीमा साझा करता है, एक यूपी के साथ और दूसरा आपका छत्तीसगढ़ के साथ। गढ़वा एकमात्र जिला है जो यूपी के साथ अपना बॉर्डर को शेयर करता है। यहाँ आप मैप में देखेंगे तो गढ़वा जो है सबसे पश्चिम में है, सिचुएटेड है, और ये आपका दो राज्यों के साथ, एक छत्तीसगढ़ के साथ और दूसरा यूपी के साथ अपना बॉर्डर को शेयर करता है। और बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि गढ़वा जिला जो है कौन सा ऐसा जिला है जो यूपी के साथ बॉर्डर शेयर करता है, तो यूपी के साथ बॉर्डर शेयर करने वाला आपका यहाँ गढ़वा जिला हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर आपको क्लियर हो गया, मैप के साथ आपको समझाए तो और आपको समझ में आया बेहतर। और जब आप मैप के माध्यम से कोई चीज़ को पढ़ते हैं, खास करके ज्योग्राफी को, साइंस सब्जेक्ट को, तो आपके दिमाग में हमेशा के लिए फिट हो जाता है। जैसे ये नोट्स आपका तैयार किया गया है झारखंड जीके का, जो कि पूरा का पूरा एकदम पूरा रिसर्च बेस्ड है और उन्हीं सारे टॉपिक को ऐड किया गया जो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, सो that minimum time में आप मैक्सिमम जो है आरओआई प्राप्त करें, जिसे हम लोग कहते हैं आरओआई होता है क्या, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है। रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट यानी कि आप कितना इन्वेस्टमेंट किए और कितना रिटर्न मिला, इसको आपको कैलकुलेट करते रहना चाहिए। मान लेते हैं कि डेली अगर आप चार घंटे पढ़ रहे हैं तो चार घंटे पढ़ने के बाद आप कितने नॉलेज गेन किए, ये आपका असेसमेंट जरूरी है। ऐसा नहीं कि आप आठ घंटा पढ़ते जा रहे हैं बट आप जब क्वेश्चन लगा रहे हैं तो वहाँ पर आपका सौ क्वेश्चन में से मात्र पचास क्वेश्चन बन रहा, तो वहाँ पर आपका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत ही कम है। आपका at least seventy two thirty percent चीज़ें आपका बननी चाहिए आपका थ्योरी पार्ट पढ़ने के बाद एमसीक्यू में। तो उसी टाइप की चीज़ों का आप ध्यान रखना पड़ेगा। Move to the question number three. Question number three आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित किस राज्य के साथ झारखंड अपनी सीमा को साझा नहीं करता। तो झारखंड के मैप में हम लोग देखे थे कि झारखंड जो है पांच राज्यों के साथ अपना सीमा को साझा करता है। कितने राज्यों के साथ? पांच राज्यों के साथ। पहले क्लास में भी हम लोग डिस्कस किए थे कि आपका उत्तर में जो है आपका बिहार के साथ सीमा साझा करता है और बिहार का 46% भूभाग को काटकर ही झारखंड का निर्माण किया गया। और पहले अपना जो झारखंड वाला एरिया था इसे हम लोग दक्षिणी बिहार के नाम से जानते थे। तो एक हो गया आपका बिहार, दूसरा यूपी के साथ बॉर्डर शेयर करता है, इधर आपका छत्तीसगढ़ के साथ, पूरब में आपका वेस्ट बंगाल के साथ, और आप अगर देखेंगे दक्षिण में तो दक्षिण में उड़ीसा के साथ बॉर्डर शेयर करता है। तो टोटल कितना राज्य हो गया? एक, दो, तीन, चार, पांच। तो पांच राज्यों के साथ झारखंड क्या करता है, अपना बॉर्डर शेयर करती है। बट यहाँ पर आप देखेंगे तो पश्चिम बंगाल के साथ बॉर्डर शेयर करती है, यूपी के साथ करती है, उड़ीसा के साथ भी करता है, बट एमपी के साथ कोई भी बॉर्डर शेयर नहीं करता है। और आपको बता दें कि झारखंड क्या आप एक लैंड लॉक्ड यानी पूरा का पूरा चारों ओर से भूमि से घिरा हुआ स्टेट है। उसी प्रकार से अगर हम लोग एमपी को देखें, मध्य प्रदेश को देखें इंडिया के मैप में, तो मध्य प्रदेश भी आपका एक लैंड लॉक्ड जो है आपका क्या है, स्टेट है, चारों ओर से ही भूमि से घिरा हुआ, कहीं से भी आपका समुद्र नजर हम लोगों को नहीं आ रहा। उसी प्रकार से छत्तीसगढ़ भी पूरा का पूरा एक लैंड लॉक्ड स्टेट में आ जाएगा। तो कुछ ही स्टेट ऐसे जो पूरा का पूरा लैंड लॉक्ड है। उसके लैंड लॉक्ड बोलने का मतलब है कि वो क्या समुद्र के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता। जैसे कि उड़ीसा, उड़ीसा का आपका कोस्टल बॉर्डर देखने को मिलेगा यहाँ पर, वेस्ट बंगाल का कोस्टल बॉर्डर देखने को मिलेगा, बट हम लोग झारखंड एमपी की बात करेंगे तो वहां पर हम लोगों को कोस्टल बॉर्डर देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कि वो राज्य जिनसे आपका कर्क रेखा गुजरती है। तो यहाँ पर आपको पूछा जा रहा है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है कौन कौन सा राज्य से गुजरता है। तो अगर आप मैप में जाएंगे तो मैप में यहाँ पर आपको दिखेगा कि कर्क रेखा जो है, जो लगभग लगभग आपका कितने राज्यों के साथ गुजरता है, यहाँ पर आठ राज्यों के साथ। एक आपका गुजरात है, दूसरा आपका राजस्थान है, तीसरा आपका मध्य प्रदेश है, चौथा आपका छत्तीसगढ़ है, पांचवा अपना झारखंड है, छठा पश्चिम बंगाल। तो इस प्रकार से टोटल आठ जो है आपका आठ स्टेट से होकर जो है कर्क रेखा भारत से होकर गुजरती है। क्या क्या आठ है फिर आप देखेंगे यहाँ पर गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। टोटल आठ राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। और क्वेश्चन पूछा जा रहा था कि किससे होकर आपका गुजरता है, तो जम्मू कश्मीर के साथ तो ये नहीं गुजरता है, बिहार के साथ तो नहीं गुजरता है, हिमाचल के जा रही है, हिमाचल प्रदेश के साथ भी नहीं गुजरता है, बट झारखंड जो है, झारखंड के साथ जो है आपका कर्क रेखा जो है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो गुजरता है। और टोटल इंडिया की रेफरेंस में अगर हम लोग बात करें तो टोटल कितने स्टेट के साथ, टोटल आठ राज्यों से होकर आपका कर्क रेखा पास होती है, उनमें से अपना झारखंड भी एक राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन में और चीजें आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा कि कर्क रेखा झारखंड के निम्नलिखित में से किन जिलों से होकर गुजरती है। अभी तो हम लोग को पता चला कि झारखंड से होकर कर्क रेखा गुजरती है, अब किन किन जिलों से होकर गुजरती है ये आपको ध्यान देना है। तो फिर आप मैप में जाएंगे और मैप से देखेंगे तो आपको बेहतर समझ में आएगा। ये मैप यहाँ पर डाला गया है और यहाँ पर आपका नोट्स में लिख भी दिया गया है कि कर्क रेखा जो है लगभग लगभग झारखंड के मिडल, झारखंड के मध्य से होकर पास होता है। और मैप को आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको लातेहार से पास हो रहा है नेतारहाट, फिर आपका लोहरदगा जो कि किसको किसको से लोहरदगा के किसको से, फिर आपका गुमला से होकर पास होती है, आ, हाँ लोहरदगा गुमला, गुमला से पास होगा आपका, और फिर रांची से पास होता है, रांची का कांके और ओरमांझी से जो है आपका कर्क रेखा पास होती है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका रांची। रांची से होकर आपका कर्क रेखा गुजरती है। और टोटल झारखंड के कितने जिलों से होकर, तो चार जिलों से होकर, कितना जिले से होकर, चार जिला से आपका गुजरता है, जो कि आपको नोट्स में अच्छे से समझाया गया है डायग्राम के साथ, और बहुत ही शॉर्ट नोट्स में आपका मोस्ट इंपोर्टेंट लिख भी दिया गया है, सो that जब आप नोट्स को पढ़े तो आपको पता चले कि हाँ ये इस पर ज्यादा आपको ध्यान देना है। Move to the question number six. और क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड पूर्वी स्थिति के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो चार स्टेटमेंट दिया गया है और पूर्वी स्थिति के बारे में आपको कथन देखना है। तो पहला है कि झारखंड भारत के, पहला बोला जा रहा है यहाँ पर कि झारखंड जो है भारत का, झारखंड भारत के ब्रह्मपुत्र समतल भूमि पर स्थित है। तो आप ध्यान से देखेंगे इंडिया के मैप को, हम लोग कहाँ चलेंगे अब इंडिया के मैप। तो इंडिया के मैप में आप देखेंगे तो ब्रह्मपुत्र के साइड में किसी भी एंगल से जो है झारखंड सिचुएटेड नहीं है। सेकंड है कि झारखंड पूर्वी हिमालयी क्षेत्र में स्थित है, ये भी आपका गलत हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर सी है कि पश्चिम बंगाल झारखंड के उत्तर पूरब में है। तो यहाँ मैप में आप हम लोग देखे थे कि पूरब में जो है झारखंड के पूरब में कौन सा स्टेट है आपका, पश्चिम बंगाल में है। और थोड़ा सा ये उत्तर पूरब में भी है। अगर आप देखेंगे यहाँ पर ध्यान से, ये वाला नॉर्थ वाला पार्ट है, तो यहाँ नॉर्थ में जो पाकुड़ दुमका वाला एरिया है बंगाल के साथ जो सट रहा है, पाकुड़ जिला, साहिबगंज, दुमका, जामताड़ा, तो थोड़ा उत्तरी वाला पार्ट कह सकते हैं हम लोग कि साहिबगंज जैसे उत्तरी है पूरा का पूरा, तो उत्तर पूर्वी भाग। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका कि पश्चिम बंगाल झारखंड के उत्तर पूरब में है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा।
Move to the question number seven. और क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड राज्य मुख्य तौर पर डैश पर स्थित है। तो हम लोग सभी जानते हैं कि झारखंड जो है छोटा नागपुर पठार पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। झारखंड कौन सा पठार पर स्थित है? छोटा नागपुर के पठार पर आपका स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पूछा जा रहा है आपसे कि राजमहल ट्रैप का निर्माण किस काल में हुआ है? तो राजमहल ट्रैप का निर्माण जो है आपका जुरासिक युग में हुआ। किस एज में आपका जुरासिक युग में राजमहल ट्रैप का निर्माण हुआ है? और ये राजमहल कहाँ पर? ये आप साहिबगंज जाएंगे, यहाँ पर, यहाँ पर आपको साहिबगंज दिख रहा है, या साहिबगंज में ही जो है आपका राजमहल ट्रैप आपको देखने को मिलती है। कौन सा आपका? राजमहल ट्रैप। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे हम लोग। नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंटेज है? तो जनरली ये कितना परसेंटेज है आपका? 2.42 परसेंटेज। कितना आपका? 2.42। तो यहाँ ऑप्शन में 2.44 है, तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा 2.44 परसेंटेज। झारखंड भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंटेज है? 2.42 परसेंटेज जो है झारखंड भारत के कुल क्षेत्रफल का है। Let's move to the next question. Next आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड के किस शहर का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो यहाँ शहर पूछा जा रहा है आपसे, या जिला आपसे नहीं पूछा जा रहा, तो शहर। तो कौन सा शहर का भौगोलिक क्षेत्र जो है, जियोग्राफिकल एरिया सबसे अधिक है? तो हम लोग बात करें कि झारखंड के बड़ा बड़ा शहर में कौन कौन सा आता है, एक रांची आ जाता है आपका, दूसरा आपका कौन सा आ जाएगा, जमशेदपुर आ जाता है, फिर आपका धनबाद एक बड़ा सिटी में आ जाता है, फिर बोकारो आपका बड़ा सिटी में आ जाता है। तो यहाँ पर हम लोग ध्यान से देखेंगे तो आपका कौन सा, कौन सा शहर का, तो धनबाद का। धनबाद का जो एरिया है, भौगोलिक एरिया, क्या बात कर रहा है, भौगोलिक area in terms of city, वो सबसे अधिक है। अगर हम लोग जिला की बात करें कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है और सबसे छोटा जिला कौन सा है, ये इससे पहले के क्लास में हम लोग बात किए थे बड़ा जिला का और छोटा जिला का। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे आप लोग कि झारखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है और झारखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है। इससे पहले की क्लास में हम लोग इस बारे में डिस्कस किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उत्तर से दक्षिण की ओर झारखंड का विस्तार क्या है। तो मैप में और पहला क्लास में हम लोग बताए थे कि उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम झारखंड की विस्तार क्या है। फिर से आपको मैप में एक बार ले जाएंगे तो मैप में आप देखेंगे तो उत्तर से दक्षिण, जब हम लोग नॉर्थ से साउथ की ओर जाएंगे तो पूरा कितना है, 380 किलोमीटर। कितना नॉर्थ से साउथ की ओर जा रहे हैं, मतलब यहाँ से हम लोग मान लेते हैं यहाँ से चलना स्टार्ट किए तो पूरा नीचे तक आए तो आपका क्या हो जाएगा, नॉर्थ से साउथ आपका 380 किलोमीटर होगा। और पूर्व से पश्चिम जाएंगे तो आपका चार सौ तिरसठ किलोमीटर हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा आंसर, 380 किलोमीटर। और हम लोग पूरब से पश्चिम की ओर जाएंगे तो ये आपका कितना हो जाएगा, चार सौ तिरसठ किलोमीटर, ईस्ट टू वेस्ट चार सौ तिरसठ किलोमीटर। और नॉर्थ से साउथ जाएंगे तो 380 किलोमीटर जो है आपका झारखंड की आपका विस्तार है। तो क्वेश्चन नंबर 11 का आपका यहाँ पर क्लियर होता है। Move to the question number 12। Question number 12 आपसे पूछा जा रहा है कि पूर्वी सिंहभूम जिला निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है। तो ये आपका सभी को पता है कि ये भी आपका क्या छोटा नागपुर पठार का हिस्सा है। किसका हिस्सा, हिस्सा है? क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
Move to the question number thirteen और क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे पूछा जा रहा है कि उच्चतर रांची पठार का औसत समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? तो 2500 से 3600 फीट जो है आपका रांची रांची पठार की ऊंचाई है, उच्चतर रांची पाठी रांची पठार का ऊंचाई है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Move to the question number fourteen. Question number fourteen आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो अगर हम लोग हेक्टेयर में बात करें तो आपका हो जाएगा 79.7 लाख हेक्टेयर जो है झारखंड का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है। अगर हम लोग बात करें किलोमीटर स्क्वायर में तो 79,714 किलोमीटर स्क्वायर। और बिहार के कितने परसेंटेज भूभाग को अलग करके झारखंड का निर्माण हुआ है? 46% भूभाग को अलग करके झारखंड का निर्माण हुआ है। यहाँ आप झारखंड पूरा ऑल ओवर इंडिया के मैप में जाएंगे तो ये पूरा का पूरा एक टाइम में पूरा का पूरा बिहार कहलाता था। फिर बिहार का 46% भूभाग को काट करके अपना झारखंड का निर्माण कब हुआ ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। Move to the question number fifteen और क्वेश्चन नंबर 15 पूछा जा रहा है आपसे कि झारखंड की सबसे ठंडी जगह कौन सा है? तो झारखंड का सबसे ठंडी जगह कौन सा हो जाएगा आपका? तो नेतारहाट। नेतारहाट जो है आपका झारखंड का सबसे ठंडी जगह के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है और झारखंड ऐसा एग्जाम में पूछा गया था कि झारखंड राज्य के पूरे क्षेत्र की तुलना में पूर्वी सिंहभूम जिला का परसेंटेज आपसे पूछा जा रहा है। तो इस टाइप का क्वेश्चन देख खास करके jssc के एग्जाम में देखा जाता है, क्योंकि वहां पर जो वन डे एग्जाम होता है उसमें हम लोग देख, देखने को मिलता है इस टाइप के क्वेश्चन। तो इसका आंसर हो जाएगा कि संपूर्ण राज्य का 2.03% जो है आपका पूर्वी सिंहभूम जिला का परसेंटेज है। पूर्वी सिंहभूम का क्यों पूछा गया? क्योंकि हम लोग क्या जानते हैं कि पूर्वी सिंहभूम जिला का नंबर कितना है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि ऑल ओवर झारखंड में पूर्वी सिंहभूम जिला का रैंक क्या है in terms of geographical area. Move to the question number 17। और क्वेश्चन नंबर 17 आपसे पूछा जा रहा है कि झारखंड राज्य को कितने कृषि मौसम क्षेत्र में बांटा गया? तो झारखंड को टोटल 3 कृषि मौसम क्षेत्र में बांटा गया। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। Move to the question number 18 और क्वेश्चन नंबर 18 आपसे पूछा जा रहा है कि कितने भौगोलिक क्षेत्र में झारखंड को विभाजित किया गया है? तो झारखंड को जो है टोटल आपका 4 भौगोलिक क्षेत्र में विभाजित किया गया। कितने भौगोलिक क्षेत्र? 4 भौगोलिक क्षेत्र में यहाँ पर विभाजित किया गया। Move to the question number 19 कि निम्नलिखित जिलों में से कौन सा जिला किसी भी पड़ोसी राज्य के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करता? तो आप ध्यान से देखेंगे पहला दिन वाला क्लास, उसमें हम लोग डिटेल में डिस्कस किए थे कि कौन सा जिला कौन सा पड़ोसी राज्य के साथ सीमा साझा कर रहा। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका खूंटी जिला। मैप में आपको दिखा देते हैं एक बार, मैप में आप जाएंगे तो यहाँ खूंटी जिला देखेंगे, यहाँ पर इधर हो गया रांची, यहाँ पर आपका खूंटी। तो खूंटी जिला को आप ध्यान से देखेंगे तो ये किसी भी दूसरे राज्य के साथ अपने सीमा को यह साझा नहीं करता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? खूंटी जिला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका? खूंटी। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 1 खूंटी हो जाएगा।
Move to the question number twenty और आज के सेशन के लास्ट क्वेश्चन है। सेशन के बारे में फीडबैक जरूर दीजिएगा। झारखंड, सरंडा झारखंड के निम्नलिखित जिलों में से किस जिला में स्थित है? तो सरंडा जो है आपका पश्चिमी सिंहभूम जिला में स्थित है। किस जिला में स्थित है आपका? पश्चिमी सिंहभूम जिला में आपका सरंडा स्थित है। तो इस प्रकार से टोटल आज हम लोग 20 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है और बार बार पूछा जाता है ये सारे क्वेश्चन झारखंड के भूगोल से। तो अभी तक जितने भी एग्जाम हुए थे उन सारे एग्जाम से हम लोग क्वेश्चन को ला रहे हैं और साथ ही साथ आपको जो नोट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जो कि आपका नोट्स आपको अगर लेना है तो आप exam nano एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ से आप नोट्स एक्सेस कर सकते हैं। एप्लीकेशन जो है आपका प्ले स्टोर में अवेलेबल है, सारा डिटेल में आपको सारा चीज़ देखने को मिलेगा। अगर हम लोग जे एफ डब्ल्यू सी की बात करें तो इसमें जनरल स्टडीज का 40 क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो काफ़ी बड़ा वेटेज है। उसके साथ साथ झारखंड जीके का वेटेज सबसे ज़्यादा है, जो कि आपका 50 क्वेश्चन का। तो यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा जोर यहीं पर लगाना चाहिए, कहाँ पर आपका झारखंड जीके पर, क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम लोग नंबर लाएंगे। सभी लोग सीजीएल का तैयारी कर रहे हैं इतने लंबे समय से, बाकी एग्जाम्स का तैयारी कर रहे हैं, तो वे लोग भी तो इस फॉर्म को भरे होंगे। तो यहाँ पर वो लोगों का जो स्कोर हो जाएगा 30 से 35 तक का स्कोर कर लेंगे एवरेज वाले भी। तो यहाँ पर आपको स्कोर ज़्यादा करना है, यहाँ पर आपको एटलीस्ट 40 क्वेश्चन का स्कोर करना है, तब जाके आपका रिजल्ट बनने वाला है। क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही स्टेज है, बाकी और कोई स्टेज है नहीं। तो एक स्टेज है तो कटअप हमेशा देखा गया है कि जिस एग्जाम में एक स्टेज होता है वह कटअप ज़्यादा जाता है, हाई आता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ विज्ञान के लिए भी आपको 20 क्वेश्चन है, तो सारे चीज़ों का नोट्स आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। वहाँ पर आपको क्लास भी लिया जाता है एप्लीकेशन में, तो क्लास भी आप देख सकते हैं और नोट्स से आप अपना तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं। नोट्स का क्वालिटी अगर हम लोग बात करें तो आप यहाँ नोट्स देख पा रहे हैं, इस टाइप के नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जो ना तो पूरा का पूरा टाइप टाइप रहेगा, ना तो पूरा पूरा हैंड राइटिंग रहेगा, एक बहुत ही मिक्स्ड वे में रहेगा। जैसा नोट्स आप चाहते हैं, जिससे जिस नोट्स से आप बेहतर कर सकते हैं। अगर हम लोग पूरा का पूरा प्रिंट आउट जैसा नोट्स आपको देंगे, वैसा नोट्स भी प्रोवाइड होगा। जैसे अगर हम लोग एमसीक्यू क्वेश्चन की बात करें तो पूरा का पूरा प्रिंट आउट वाला है, यानी कि पूरा का पूरा प्रिंट किया हुआ है। बट अगर हम लोग नोट्स की बात करें तो ये मिक्स है, आपका हैंड राइटिंग भी देखने को मिलेगा और ये सारी चीज़ें डिजाइन वगैरह बनाया गया है, सो that आपको और इसको फैसिनेटेड लगे, आपको पढ़कर बोरिंग ना लगे जब आप नोट्स पढ़े। तो किताब और नोट्स में यहाँ काफ़ी अंतर हो जाता है कि इसी चीज़ को कर्क रेखा वाला, जो कि झारखंड के 4 जिलों से होकर गुजरता है, तो यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क्स कर दिया गया है, यहाँ एक डिजाइन बना दिया गया है, सो that इसको आप इसका दिमाग आपके दिमाग में लंबे समय तक ये स्टे कर पाए। तो इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हैं हम लोग। जैसे कि यहाँ जिला के बारे में वर्णना किया गया है कि सर्वाधिक क्षेत्रफल किस जिला का है, तो सबसे है आपका वेस्ट सिंहभूम, फिर आपका गुमला जिला है, फिर रांची जिला का है, न्यूनतम में आपका रामगढ़ आता है, लोहरदगा आता है, फिर पाकुड़ आता है। और सबसे बड़ा जिला की बात करें तो वेस्ट सिंहभूम है, सबसे छोटा जिला हम लोगों का रामगढ़ है। झारखंड की जलवायु किस प्रकार का है, तो उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की जलवायु पाया जाता है। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ देखने को मिलेगा। पड़ोसी राज्यों के साथ कौन सा जिला सीमा साझा करता है, पूरा डिटेल में एक एक चीज को यहाँ पर नोट्स में आपको बताया गया है। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for attending the session.